हेलो फ्रेंड्स, मैं सीए दरवेश आपका Educate My India के चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी गवर्नमेंट स्कीम के बारे में जो पूरे देश के लिए यूजफुल है और डिटेल में इसको जानेंगे। दरअसल इस स्कीम में गवर्नमेंट आपको 35% तक की सब्सिडी देती है नए बिजनेस को ओपन करने के लिए। ये स्कीम सिर्फ और सिर्फ न्यू बिजनेसेस के लिए है, एग्जिस्टिंग बिजनेसेस के लिए नहीं है। ये स्कीम आती है एमएसएमई के under, Ministry of Micro Small and Medium Enterprises के अंडर, और इसका पूरा नाम है Prime Minister Employment Generation Programme, प्रधानमंत्री रोजगार योजना। ठीक है जी, रोजगार को उत्पन्न करने के लिए इस स्कीम को लाया गया है। और इस स्कीम का जो मैनेजमेंट है वो तीन इकाइयों से होता है। एक तो एमएसएमई की ही बॉडी है KVIC, Khadi and Village Industries Commission. उसके बाद में स्टेट लेवल पर के KVIB बना हुआ है, Khadi and Village Industries Board, और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर District Industries center, जिन्हें हम जिला उद्योग केंद्र भी कहते हैं। दरअसल अगर आपने इस स्कीम के अंदर अगर अप्लाई करना है तो आप इन तीनों में से कहीं भी अप्लाई कर सकते हो। डीआईसी और KVIB तो स्टेट लेवल की गवर्नमेंट के अंडर कंट्रोल में आता है और KVIC नेशनल लेवल के अंडर आता है। ठीक है जी। अब नेक्स्ट क्या है कि जो बैंक जो फाइनेंस करता है, अब इंपॉर्टेंट ये जानना है कि अगर आप सपोज करो कि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो और आपको किसी गांव के अंदर प्लांट लगाना है, जनरल कैटेगरी में आप मतलब मेल कैंडिडेट हो, मान लो जनरल कैटेगरी के मेल कैंडिडेट अगर गांव में कोई नया उद्योग शुरू करता है तो गवर्नमेंट उसको 25% सब्सिडी देती है। और अगर वो शहर में कोई नया उद्योग स्टार्ट करता है तो गवर्नमेंट उसको 15% सब्सिडी देती है। यही जनरल कास्ट का कैंडिडेट अगर सपोज करो फीमेल हो तो उसको गांव के अंदर 35% सब्सिडी मिलेगी और शहर के अंदर 25% सब्सिडी, सब्सिडी मिलेगी। मतलब 15 और 25, 10-10% बढ़कर 25 और 35 बन जाएगा। और जो शेड्यूल कास्ट या बैकवर्ड कास्ट या फिर माइनॉरिटी से बिलोंग करते हैं उनको अगर वो शहर में उद्योग लगाएंगे, ठीक है, और अगर वो मेल है, मेल हो या फिर मान लो, अ, फीमेल, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, तो ये जो सब्सिडी है ये आपकी 25 और 35 का रेशियो रहेगा। और जो आपने खुद पैसा लगाना है, अगर आप जनरल कास्ट के मेल कैंडिडेट हो तो आपको 10% लगाना है, अगर आप फीमेल हो या फिर शेड्यूल कास्ट वगैरह से बिलोंग करते हो तो आपको 5% लगाना है। समझ गए हो? सिंपल सा फंडा है कि आपको 15, 25, 35 तीन स्लैब में आप कहीं ना कहीं फॉल जरूर करोगे। और ग्रामीण क्षेत्र में 25-35 चलेगा, शहरी क्षेत्र में 15-25 चलेगा। टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट का गवर्नमेंट इतनी सब्सिडी देगी। अब ये सब्सिडी देगी कैसे, आप इस प्रोसेस को भी थोड़ा सा समझना।
दरअसल इस स्कीम में दो तरीके के बिजनेसेस का लोन मिल सकता है। पहला तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, भी आप तंबाकू वगैरह को छोड़ दें, बाकी अगर आप कोई भी मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाओगे मोस्टली सारे इस स्कीम में कवर्ड है, मोस्टली सारे स्कीम में कवर्ड है। आप उसके ऊपर मैक्सिमम 25 लाख तक का लोन ले सकते हो। और अगर आप सर्विस सेक्टर के पर्सन हो, कोई रिपेयरिंग का इस तरह का कोई काम है, सपोज करो सर्विसिंग का काम है, तो आप मैक्सिमम 10 लाख तक का लोन ले सकते हो। अब इसका प्रोसेस क्या रहता है, इस प्रोसेस को समझो। सबसे पहले तो KVIC ऑनलाइन की वेबसाइट है, आप गूगल पे सर्च कर सकते हो, वहां इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन होगी। एप्लीकेशन के लिए डॉक्यूमेंट्स कौन से चाहिए अभी मैं आपको बता दूंगा। पहले सिंपल स्टेप समझ लीजिए कि सबसे पहले आपने ऑनलाइन अप्लाई करना है। जब आप एप्लीकेशन दोगे उसमें आपको आपके बैंक का नाम और आपके बैंक का आईएफएससी कोड भी डालना है, मतलब आप किस बैंक से लोन लेना चाहते हो। ये एक क्रेडिट लिंक्ड subsidy programme है। आप लोन लोगे, लोन के अंदर गवर्नमेंट subsidy देगी, लोन माफ करवा देगी आपका 15, 25, 35% जिसमें भी आप फॉल करते हो। ठीक है, आपने अपने बैंक का नाम और आपके बैंक का आईएफएससी कोड डाल दिया और आपके अपने नाम पते वगैरह सब कुछ आपने उस एप्लीकेशन में लिख दिए और आपने एप्लीकेशन सबमिट कर दी। जब आप एप्लीकेशन सबमिट करोगे वहां ऑप्शन पूछेगा आपसे कि आप ये एप्लीकेशन KVIC में करना चाहते हो या KVIB में या डीआईसी में। अगर आपका एरिया शहर में फॉल करता है, शहरी क्षेत्र का लोन केवल डीआईसी कर सकता है और ग्रामीण क्षेत्र का लोन KVIC, KVIB, DIC तीनों कर सकते हैं। समझ गए? ठीक है। और मैक्सिमम लोन की लिमिट मैंने आपको बताई दी, सर्विस सेक्टर में मैक्सिमम 10 लाख है और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में मैक्सिमम 25 लाख है। इससे ऊपर आप लोन अप, अपना आपका प्रोजेक्ट की कॉस्ट इससे ऊपर नहीं हो सकती। ओके, अब जब आप वो लोन अप्लाई कर रहे हो, उस लोन के अंदर आपको ये स्पेसिफिकली बताना होता है कि आप खुद कितना पैसा लगाओगे। अगर आप जनरल कास्ट की फीमेल कैंडिडेट हो या फिर एससी बीसी माइनॉरिटी से बिलोंग करने वाला कोई और कैंडिडेट है, तो आपको 5% खुद का पैसा लगाना है, 95% बैंक लोन करेगा। अगर आप जनरल कास्ट के मेल कैंडिडेट हो तो आपको अपना 10% पैसा लगाना है, 90% क्या है बैंक फाइनेंस करेगा। मतलब मैक्सिमम पैसा आपको अपना 10% ही लगाना हो सकता है, बाकी सारा बैंक फाइनेंस करेगा। 100 रुपए का सपोज करो प्रोजेक्ट है तो 5 या 10 रुपए आपके और 90 या 95 रुपए बैंक के। जैसे ही आपने वो फाइल अप्लाई करी, फाइल जाएगी जिस भी बोर्ड में आपने अप्लाई किया है, चाहे वो KVIC हो, KVIB हो या डीआईसी हो, वहां फाइल चली गई। उसके बाद में एक पूरी टास्क फोर्स बैठेगी, पूरी टास्क फोर्स बैठेगी। टास्क फोर्स मतलब एक इंटरव्यू लेने वाले लोग बैठेंगे और उस पैनल के अंदर KVIC का हेड भी होगा, डीआईसी का भी हेड होगा, उसके अंदर KVIB का भी हेड होगा, बैंकर्स के भी तरफ से एक पर्सन आएगा और आपका डी, जो शहर का डीसी है या एडीसी है वो भी बैठ सकते हैं। ये पैनल होता है पूरा। ये पैनल जितने भी फाइल्स अप्लाई हुई है वो सब का इंटरव्यू लेता है। हालांकि अब कोविड के चलते इंटरव्यू प्रोसेस एक बार रोक रखी है, सीधी फाइलें अप्रूव हो रही है, लेकिन नॉर्मली इंटरव्यू वहां पर होता है। इंटरव्यू में आपसे पूछा जाएगा कि हाँ आप रियल में काम करने के लिए एलिजिबल हो या नहीं हो, उस बेस पे वो इंटरव्यू पास होगा आपका। जैसे ही वो इंटरव्यू में आप अप्रूव होते हो, अप्रूव होते ही फाइल जो आपने एप्लीकेशन के अंदर बैंक का नाम और आईएफएससी कोड दिया था वहां चली जाएगी। वहां जैसे ही फाइल जाएगी, फाइल जाने के बाद अब आप बैंक जाओगे, बैंक आपसे अपने और कागज मांगेगा, जो भी उसे डॉक्यूमेंट्स चाहिए, आपकी प्रोजेक्ट रिपोर्ट वगैरह मांगेगा। बैंक में जब आप कागज सबमिट कर दोगे तो बैंक आपको उस बिजनेस के लिए क्या है, फाइनेंस कर देगा। फाइनेंस के दो हिस्से होंगे, एक तो आपकी मशीनरीज वगैरह के लिए लोन होगा जिसको हम कैपिटल एम्प्लॉयड बोलते हैं, एक आपके जो माल है या उधार सेल करोगे या जो आपको हल्का फुल्का कैश चाहिए, वर्किंग कैपिटल जिसे कहते हैं, वर्किंग कैपिटल का लोन होगा। 60 रेशो 40 का आमतौर पे इसमें रेशो फॉलो किया जाता है कि 60% कैपिटल एम्प्लॉयड होता है, 40% क्या है, वर्किंग कैपिटल होती है। बैंक आपको इस तरीके से क्या है, लोन फाइनेंस कर देगा। तीन साल तक मिनिमम आपको बिजनेस चलाना पड़ेगा। जैसे ही तीन साल खत्म होंगे, लॉक इन पीरियड खत्म होगा, सौ रुपए का पैंतीस परसेंट या पच्चीस जो भी आपका केस है, उतना रुपया गवर्नमेंट आपके लोन के अंदर डाल देगी सब्सिडी के रूप में, आपका लोन उतना माफ हो जाएगा, बाकी लोन ही आपने भरना है। पूरे लोन की अवधि आमतौर पर पांच साल तक रहती है, तीन से पांच साल की अवधि होती है। तो इस तरीके से आपको सब्सिडी मिलती है। सब्सिडी ध्यान रखना, टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट का पैंतीस परसेंट मिलेगी या पच्चीस परसेंट मिलेगी, जितना लोन हुआ है उसका पच्चीस पैंतीस नहीं, क्योंकि टोटल अमाउंट में कुछ तो पांच दस परसेंट तो आपने लगाया है, बाकी बैंक ने लोन दिया है, तो जो लोन दिया उसका पच्चीस पैंतीस नहीं, टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट का जो सब्सिडी मिलेगी वो आपके लोन में जाके क्या है, क्रेडिट हो जाएगी और आपका लोन उतना माफ हो जाएगा। ये प्रोसेस है, ठीक है, समझ गए। अब इसमें एक चीज और ध्यान रखने वाली है, इस स्कीम का नाम क्या था, Prime Minister Employment Generation Programme. तो इसमें जितनी आपकी कैपिटल एम्प्लॉयड है, मान लो आपने पच्चीस लाख का पूरा लोन अप्लाई किया, जिसमें पंद्रह लाख तो आपकी fixed capital, machinery, land, building, furniture, इसके लिए, लैंड के लिए सॉरी नहीं मिलता लोन, ये बिल्डिंग, फर्नीचर और मान लो आपकी मशीनरी के लिए आपने पंद्रह लाख का लोन लिया, दस लाख वर्किंग कैपिटल, तो पर पर्सन एक लाख के पीछे एक व्यक्ति को रोजगार देना जरूरी है। तो आपके प्रोजेक्ट रिपोर्ट में और आपकी एप्लीकेशन में आपने बताना है कि हम कम से कम पंद्रह लोगों को अपने पास काम पर जरूर रखेंगे और उन्हें सैलरीज देंगे। और वैसे भी अगर आप कोई फैक्ट्री प्लांट लगाओगे तो इतने लोगों का तो हमें वैसे भी लेबर या एम्प्लॉइज के रूप में जरूरत पड़ती ही पड़ती है।
इस तरीके से क्या है, ये सारा सिस्टम चलता है। हाँ, अगर आपने बिजनेस पहले बंद कर दिया तो सब्सिडी आपको नहीं मिलेगी। कोई इंस्पेक्शन हुई, आप बिजनेस कर ही नहीं रहे, मान लो सिर्फ आपने सब्सिडी लेने के लिए लोन लिया है और इंस्पेक्शन में पाया गया कि आपका बिजनेस क्या है, एग्जिस्ट ही नहीं करता, तो भी आपको सब्सिडी नहीं मिलेगी। पूरा लोन आपको खुद भरना पड़ेगा, विद ब्याज भरना पड़ेगा, कोई सब्सिडी नहीं मिलेगी आपको। ठीक है, तो इस चीज का ध्यान रखिए। कोई अगर गलत माइंडसेट से अगर इस स्कीम को लेना चाहे कि हाँ यार अपन लोन करवा लेते हैं, उसमें सब्सिडी मिल जाएगी, सब्सिडी खा लेंगे, बाकी पैसे भर देंगे, बिजनेस बिजनेस करने की क्या जरूरत है, कोई सेटिंग वेटिंग देख लेंगे कहीं, तो ऐसा नहीं है भाई। अगर इस तरीके से चलोगे तो बहुत सारे चांस है कि आपका लोन में सब्सिडी नहीं आएगी। और इसी रवैये रवैये के कारण बहुत से बैंक क्या है, ऑफिशियली तो मना नहीं कर सकते, लेकिन अनऑफिशियली क्या है, इसको मना भी करते हैं, वो लोन को क्या है सैंक्शन नहीं करते हैं। तो आपने ध्यान से इस सारे प्रोसेस को फॉलो करना है। अब बात आती है कि डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए, एप्लीकेशन के लिए डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए। डॉक्यूमेंट्स में पासपोर्ट साइज फोटो आपकी चाहिएगी, आधार कार्ड चाहिएगा, और जो भी आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है। क्वालिफिकेशन का रोल इसलिए है कि आप कम से कम आठवीं पास जरूर हो। अगर आपने आठवीं पास कर रखी है तो आप लोन इजीली अप्लाई कर सकते हो, लेकिन अगर आठवीं पास आप नहीं हो, अगर आप आठवीं पास नहीं हो, उस केस में आपको मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का 10 लाख तक का ही लोन मिल सकता है और सर्विस सेक्टर का मैक्सिमम 5 लाख तक का लोन मिल सकता है। समझ गए? ये लिमिट, ये कैप लग जाएगी अगर आप आठवीं पास नहीं हो। ठीक है, क्लियर है? और इसके अलावा अगर आप एससी, ओबीसी या फिर माइनॉरिटी कास्ट से बिलोंग करते हो तो आपको वो कास्ट सर्टिफिकेट भी एप्लीकेशन के साथ लगाना पड़ेगा। और एक पॉपुलेशन सर्टिफिकेट होता है अगर आप rural एरिया में अप्लाई कर रहे हो तो। समझ गए? rural एरिया के लिए एक सरपंच सर्टिफिकेट कुछ नहीं है, सरपंच एक पेज पे अपने लेटर हेड पे लिख के देता है कि हमारे गांव की आबादी बीस हजार लोगों से कम है और मैं इस व्यक्ति को जानता हूं, ये हमारे गांव के अंदर ये बिजनेस करना चाहता है, अपनी स्टैंप लगा के लिख के दे देगा। वही सर्टिफिकेट होता है, वो भी साथ में लगता है, लेकिन केवल rural एरिया में, अर्बन एरिया में लगाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो ये डॉक्यूमेंट्स है। एप्लीकेशन होगी KVIC की जो वेबसाइट है उस वेबसाइट पे एप्लीकेशन होगी। हाँ, उसमें आप जो आपका जो यूनिट है वो आप चाहे rural हो अर्बन हो वहां सेलेक्ट कर सकते हो, एड्रेस आप वहां पे डालोगे, डॉक्यूमेंट्स आप साथ में अटैच करोगे। ठीक है, तो आई होप आपको ये वीडियो नॉलेजेबल लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, अगर आपको लगता है कि ये आपके काम आने वाली है या किसी और के काम आ सकती है, तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं। हमारा ये मकसद है कि पूरे India के अंदर इस तरीके की एजुकेशन, इस तरीके की नॉलेज हम शेयर करें।